झारखंड में कांग्रेस विधायकों के घर पर आयकर विभाग की बड़े छापेमारी को लेकर झारखंड में राजनीतिक घमासान शुरू हो गया है। झारखंड के रांची में कांग्रेस विधायक जयमंगल सिंह के आवास पर आयकर विभाग ने दबिश दी है। छापेमारी को लेकर जयमंगल सिंह का बयान भी सामने आया है। उन्होंने बताया कि उनके बिहार में पटना स्थित आवास पर भी छापा पड़ा है।
ये इनकम टैक्स का रेट कंडक्ट हो रहा है, तो शायद मेरे यहाँ पे है और भी शायद कई जगहों पे हो रहा होगा, मुझे अभी तक इसकी जानकारी नहीं है। हाँ, मेरे बेरमो आवास पर और मेरे पटना आवास पर हो रहा है ये
अनुप भैया, ऐसा टर्न होकर किसकी रेड है ये, कौन सी रेड?
इनकम टैक्स की रेट।
क्या पता चला आपको, क्या बताया इन लोगों ने?
वो तो वही बताएंगे क्या क्या मिला उनको।
कहाँ कहाँ पर आपके बेरमो आवास पर भी चल रहा है,
बेरमो आवास पे चल रहा है, मेरे पटना आवास पे चल रहा है।
पटना में भी, और कहाँ कहाँ किन किन नेताओं के पास?
जो नेता बीजेपी का बात नहीं मानेंगे उनके क्या रेट चलेगा।
वहीं रेड के दौरान वो बोले, ये IT की रेड नहीं, भाजपा की रेड है। वो जो भी पूछ रहे हैं मैं उनका जवाब दे रहा हूं। सभी कांग्रेसी विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। आपको बता दें, बताया जा रहा है कि IT की ये कार्रवाई अवैध तरीके से सेना की जमीन पर कब्जा करने वालों पर हो रही है।
और हम कॉपरेट कर रहे हैं, जो वो पूछताछ कर रहे हैं वो मैं बता रहा हूँ। ऐसे फिलहाल ऐसा कुछ पूछताछ है नहीं, जो भी उनके पास डिटेल्स थे वो सही थे या गलत थे, मैंने हाँ या ना में जवाब दिया है। जो मेरी संपत्ति नहीं है वो मैंने ना बोला है, जो मेरी संपत्ति है वो मैंने हाँ बोला है।
कितने लोग हैं छापेमारी में? कितने लोग हैं छापेमारी में? कितने लोग हैं? किस केस में आया आपके पास?
बेनामी संपत्ति है ही नहीं बॉस। राजेंद्र बाबू का बेटा हूँ, 6 बार के विधायक रहे हैं, इनकम टैक्स देते रहे हैं, नॉमिनेशन में रिकॉर्ड मेंटेन किए हुए हैं। मैंने अपने नॉमिनेशन में पूरे संपत्ति का जिक्र किया हुआ है, तो बेनामी संपत्ति नाम का कुछ चीज हमारे पास है नहीं।
किस केस में आया आपके पास?
सर, कहा जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की ओर से कि संवैधानिक संस्थाएं अपना काम कर रही है, उसको राजनीतिक चश्मे से ना देखा जाए।
एकदम संवैधानिक संस्था काम कर रही है और मैं उसका कॉपरेट भी कर रहा हूँ।
किस केस में आया आपके पास, किसको बताया होगा इन लोगों ने?
अब किस केस में आया है वो मैंने बीजेपी के अगेंस्ट में बोला था, बीजेपी के मंशाओं को, लोटस मुहिम को फेल किया था और आने वाले टाइम में बीजेपी का नंबर मिल रहा नहीं है कि कांग्रेस विधायक को वो तोड़ सके, तो भैया मेरे को तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है ताकि जो बीजेपी का नंबर्स है जो कांग्रेस को तोड़ के उनको मिल सकता है, जो आगे जाके उनके कथाकथित बाबूलाल मरांडी को सीएम बनाने में बहुमूल्य साबित हो सकता है, इसीलिए मेरे घर पर रेड मारा गया।
रेड को लेकर के क्या कुछ कहिएगा?
ये बीजेपी का रेड है, IT का रेड नहीं है।
अभी तक क्या कुछ?
इनकम टैक्स की ओर से पूछताछ की गई है,
कुछ नहीं, प्रिलिमिनरी पूछताछ है और कुछ नहीं,
अनूप भाई,
कुछ बरामद किया गया है IT.
कुछ नहीं।
आपने कहा कि आपको तोड़ने की कोशिश की जा रही है इस रेड के जरिए,
हाँ, निश्चित तौर पर मुझे ही नहीं, सभी को तोड़ने की कोशिश की जाए,
क्या बीजेपी को लगता है कि आपको तोड़ने के बाद सरकार बना लेगी झारखंड
किनको किनको?
सभी कांग्रेसी विधायकों को।
में? विधायक जी, आपको तोड़ने के बाद क्या लगता है बीजेपी को सरकार बना लेगी झारखंड में?
बीजेपी मुझे क्या किसी को नहीं तोड़ पाएगी। धन्यवाद, thank you.
जानकारी के मुताबिक एक अधिकारी ने बताया कि IT के संयुक्त दलों द्वारा कुछ रियल एस्टेट डीलर, निजी व्यक्तियों और संबंधित संस्थाओं पर छापेमारी की जा रही है। उन्होंने कहा कि जांच झारखंड पुलिस द्वारा भारतीय सेना की भूमि की बिक्री और खरीद में जाली कागजातों के कथित इस्तेमाल की जांच के लिए दायर प्राथमिकी से उपजी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।